सुबह का वक्त, इन जंगलों में आतंकियों की तलाश में निकले ये हैं स्पेशल 51। इन जंगलों में कुछ आतंकियों के छिपे होने की खबर है। खबर मिली है कि लाइन ऑफ कंट्रोल को पार कर कुछ आतंकी भारत की सीमा में दाखिल हो गए हैं और ऐसे में इन आतंकियों की खोजबीन शुरू हो गई है। आतंकी काफी ट्रेंड हैं और वो लगातार सुरक्षा बलों को निशाना बना रहे हैं। ऐसे में इन आतंकियों को खत्म करना बेहद जरूरी है। ऑपरेशन की जटिलता को देखते हुए स्पेशल 51 हमले की कमान संभालती है। जंगल के ऊंचे हिस्से के दोनों तरफ आतंकियों ने अपनी पोजीशन ली हुई है और वो रुक रुक कर फायरिंग कर रहे हैं ताकि इन रास्ते से गुजरने वाले जवानों को निशाना बनाया जा सके। साल 2010 में नक्सलियों ने ठीक ऐसी ही दिखने वाली जगह पर बड़ा हमला बोला था जिसमें 76 जवान शहीद हुए थे। यह हमला सीआरपीएफ पर हुआ अब तक का सबसे बड़ा हमला था जिसमें एक साथ इतने जवान शहीद हो गए थे।
स्मोक बोलो ना, स्मोक बोलो आगे, एक मिनट रुको।
ऐसे में इन खतरों के बीच स्पेशल 51 की टीम बड़ी सावधानी से इन इलाकों से गुजरती है। कश्मीर में आतंकी संगठन स्नाइपर का इस्तेमाल आतंकी हमलों के लिए कर रहे हैं। पिछले दिनों सीआईएसएफ का एक जवान ऐसे ही स्नाइपर हमले में शहीद हो गया था। यही नहीं, आतंकी स्टील बुलेट का भी इस्तेमाल कर रहे हैं। इन गोलियों की सबसे बड़ी खासियत यह है कि ये जवानों के बुलेट प्रूफ जैकेट्स को भी आर पार कर देती है। लेकिन इसके बावजूद हमारे सुरक्षा बल आतंकियों के हर मंसूबे को नाकाम कर रहे हैं।
ये बैटल इनोकुलेशन का टोटल 1.6 किलोमीटर का कोर्स होता है। उसमें लगभग 18 हम लोग ऑब्स्टिकल्स रखते हैं, जिससे कि एक वॉर लाइक सिचुएशन से सभी जो प्रशिक्षु अधिकारी हैं हम उनको उसमें से गुजारते हैं, जिससे कि वो आने वाले चैलेंजेस में, चाहे वो LW हो, JNK हो, किसी भी तरह के क्षेत्र में से वो अपने आप को कार्य करने के लिए तैयार हो सकें। और ये इसको हम जिगजैग पजल डमी बोलते हैं। इसमें इनका शारीरिक और मानसिक संतुलन की परीक्षा होती है।
स्पेशल 51 सीआरपीएफ की वो बहादुर टीम है जिसे दिल्ली से करीब 120 किलोमीटर दूर हरियाणा के जंगलों में तैयार किया जा रहा है। पिछले 51 हफ्तों से ट्रेनिंग ले रही इस टीम में कुछ महिला अधिकारी भी हैं, कुछ ऐसी भी हैं जिन्होंने अपनी आराम पसंद जिंदगी सिर्फ इसलिए छोड़ दी ताकि वो देश की सेवा कर सकें।
मेरा बचपन से ही फिज़िकल एक्टिविटीज़ में बहुत इंटरेस्ट रहा है, तो मेरे को कोई ऐसी जॉब में जाना था जहाँ पे मैं अपनी कैपेबिलिटीज़ का यूज़ कर पाऊँ और अपने जॉब के साथ में जस्टिस कर पाऊँ। It is not a job but it is a service. And जो सोसाइटी में बैरियर्स हैं कि गर्ल्स ऐसा नहीं कर सकती या ये जॉब मेल ओरिएंटेड है, तो वो बैरियर्स भी कहीं ना कहीं तोड़ने थे मेरे को।
स्पेशल 51 को कुछ इस तरह से तैयार किया जा रहा है कि युद्ध जैसे हालात से भी बड़े आराम से निपट सके। इस टीम में सभी असिस्टेंट कमांडेंट रैंक के अधिकारी हैं, जिन्हें हर तरीके के आधुनिक हथियारों को चलाना सिखाया जा रहा है। स्पेशल 51 को कड़े फिजिकल और मेंटल टेस्ट से भी गुजरना पड़ता है, जिससे वो कठिन और विपरीत हालात में भी दुश्मनों का जोरदार तरीके से मुकाबला कर सकें।
कॉम्बटेंट हो है, अगर वो साइंटिफिक टेम्परामेंट वाला है और अच्छी यूनिवर्सिटी से अच्छे आईक्यू वाले स्टूडेंट्स आते हैं जो कि शारीरिक रूप से सक्षम भी हैं, तो उनका साइंटिफिक टेम्परामेंट देश के लिए एसेट है। आप देखिए हमारा इंडिया का जो विजन है उसमें अगर साइंटिफिक टेम्परामेंट को हम बढ़ोतरी देते हैं तो सामाजिक समस्याओं से डील करने में या आंतरिक सुरक्षा से डील करने में इनका जो माइंडसेट है ये नेशनल एसेट है और इसको सरकार की तरफ से भी बढ़ावा मिलता है और जो हमारी चयन प्रक्रिया है उसके माध्यम से तो ये आ ही रहे हैं।
स्पेशल 51 की ट्रेनिंग अब लगभग पूरी हो चुकी है। इस टीम को अगले महीने देश की सबसे खतरनाक जगहों पर तैनात किया जाएगा।